अगर आप आरआरबी की जो अभी आरपीएफ की कांस्टेबल की फॉर्म आई है उससे अगर आप फिल कर रहे हो तो इसमें आपको जो है वो अगर आप एससी या फिर ST category से बिलोंग करते हो तो आपको reservation का बेनिफिट मिल सकता है। इसके लिए जो है आपको ये जो फॉर्मेट है उस पर आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना पड़ेगा, तभी आपको reservation का बेनिफिट मिलेगा। और इसके रिगार्डिंग जो है वो इस वीडियो में मैं, मैं बात करने वाला हूँ। So watch this video till end ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए। तो देखो ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुकी है, इसी से इसके पीडीएफ से आप सभी चीज़ें देख सकते हो, तो वहीं से मैं भी आपको बता रहा हूँ। तो देखो यहाँ पे जो है वो जो last date of form filling है वो है चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस। तो ये क्यों ज़रूरी है आगे मैं बात करूँगा। तो देखो यहाँ पे नीचे आप जैसे ही आओगे फाइव नंबर पॉइंट में, तो यहाँ लिखा हुआ है कि जो Crucial date है वो आपका सर्टिफिकेट का, मीन्स आपका सर्टिफिकेट जो है वो closing date of submission of online application से पहले बना होना चाहिए। मीन्स आपका जो सर्टिफिकेट है वो चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस से पहले बना हो जाना हो जा, होना चाहिए, ताकि आपकी जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो तो आपको कोई भी दिक्कत ना हो। ऐसा इसलिए क्योंकि जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तो उस समय आपको अपना सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना होता है, तो उस समय आपको जो है वो ये वाला सर्टिफिकेट एक पेज का जो फॉर्मेट है ऐसे ही कुछ फॉर्मेट पे आपको अपना सर्टिफिकेट देना होगा। और ये सर्टिफिकेट आप कैसे बनवाओगे ये भी मैं आगे वीडियो में बता दूंगा। अब देखो यहाँ पे जो अगर सर्टिफिकेट की डेट की बात करें तो आपका सर्टिफिकेट अगर एक अप्रैल 2024 के बाद बना हो या फिर चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस से पहले बना हो तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। या फिर अगर आपका सर्टिफिकेट मतलब दो तीन साल पुराना भी है तब भी चलेगा, नया ज़रूरी नहीं है कि आप सर्टिफिकेट बनवाओ ही। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि अगर आप बहुत पुराना सर्टिफिकेट है आपका, मीन्स पाँच साल सात साल पहले का सर्टिफिकेट है तो फिर नहीं चलेगा। और अगर आपका पुराना सर्टिफिकेट है और ये वाला फॉर्मेट एक बार आप देख लो, इस फॉर्मेट से अगर मैच कर रहा है, मीन्स इसमें जो चीज़ें लिखी गई हुई हैं, हर चीज़ें नहीं, मीन्स एससी वालों के लिए एससी की चीज़ें और ST वालों के लिए ST की चीज़ें, तो फिर आपको कोई भी नया सर्टिफिकेट बनवाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका सर्टिफिकेट इन सभी फॉर्मेट से मैच नहीं करता है तो आपको नया सर्टिफिकेट बनवाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको जो है वो ये एक बार सर्टिफिकेट का फॉर्मेट देख लेना है। ओके, और थोड़ी सी और मैं जानकारी दे दूं कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो तो आप Acharya Prashant की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी इंस्पायरिंग और मोटिवेशनल वीडियोस रहती हैं इनके। यूट्यूब पे आप सर्च करना Acharya Prashant और Students, तो आपके लिए काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए आपके लिए मीन्स अच्छी वीडियोज़ रहती है। और अगर आपकी कैरियर रिलेटेड भी इशूज़ है या फिर प्रॉब्लम है तो आप वो भी इनकी वीडियोज़ को सर्च करोगे, सुनोगे तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। या फिर आप इनसे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो। तो आप जो है वो कुछ इनको सुनना चालू करो, आपके जीवन में काफ़ी चेंजेस आएंगी। सो, अब हमारे लौटते हैं पिछले प्रॉब्लम पे। तो देखो अगर आपको सर्टिफिकेट बनवाना है तो और आपको नहीं मालूम है कि सर्ट कि सर्टिफिकेट कैसे बनता है या फिर SC ST के बारे में, तो इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दी हुई है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो उस वीडियो को आप देख लोगे तो आपकी जो मैक्सिमम क्वेरीज है वो सारी सॉल्व हो जाएगी, आपकी जो भी डाउट्स होंगी वो सभी क्लियर हो जाएंगी। तो आप जो है वो उस वीडियो को देख लेना। अब देखो यहाँ पे जो है वो एससी और ST की बात है, तो इसके लिए आपको जो है वो सर्टिफिकेट का फॉर्मेट तो मैंने आपको दिखा दिया और कैसे बनवाना है वो भी मैं आपको बता दूंगा, मैंने वो एक वीडियो बनाया उसमें आपको पता चल जाएगी। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। और एक बात और कि अगर आप अभी श्योर नहीं हो कि आपका एससी या फिर ST Certificate बन पाएगा या फिर आप जो है वो अभी नहीं है, तो अगर आप आपको कोई भी डाउट है तो उस केस में आप जो है वो अगर सर्टिफिकेट बनवा सकते हो तो अच्छी बात है, नहीं बनवा सकते हो तो आप जो है वो UR से फॉर्म को फिलअप करना। ज़रूरी नहीं है कि आप S C S T fill कर दो और बाद में आपको प्रॉब्लम हो जाए। और एक बात और कि आपको जो है वो एज रिलैक्सेशन भी मिलता है अगर आप एस सी या फिर ST category से बिलोंग करते हो तो। ओके, सो इस बात का भी आपको जो है वो reservation का बेनिफिट मिलता है। तो I hope कि मैक्सिमम जो क्वेरी हो सकती थी वो मैंने लेने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है तो आप जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी डाउट को पूछ सकते हो। RPF Constable की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अराउंड जो 663 टोटल टेस्ट हैं और अराउंड 2 लाख स्टूडेंट्स यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसमें जो है वो आपको 30 सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे और 55 PYQ RPF के। तो आपको जो है पूरी जानकारी मैं दे देता हूँ। तो देखो आप जो है वो टेस्ट बुक ऐप से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो और मॉक टेस्ट भी लगा सकते हो। अगर आप एसआई के लिए भी जो है वो फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो उसकी भी यहाँ पे मॉक टेस्ट आप सेम प्राइस में जो है एक बार पैसे दोगे तो दोनों की तैयारी आप कर सकते हो। तो इसलिए जो है वो आपको टेस्ट बुक से अपनी तैयारी करनी चाहिए। अब यहाँ प्रीवियस ईयर की बात करो तो देखो यहाँ पे जो है वो 2018 और उससे पहले के जो टेस्ट हुए हैं उन सभी की जो है आपको मॉक टेस्ट देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे जो है वो मॉक टेस्ट में आपको full test, chapter wise test और सेक्शनल टेस्ट ये सभी भी रहते हैं। मैं इसकी अगर प्राइसिंग की बात करूँ तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो वन ईयर के लिए 499 और टू इयर्स के लिए 649 होती है। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे देता हूँ JBYY16। इस वाले कूपन कोड को आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो टेन टू ट्वेंटी परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो आपको जो है वो क्या करना है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लॉगिन कर लेना और उसके बाद जो है वो आप ये पास जब परचेस करोगे तो आपको कूपन कोड में अप्लाई कूपन पर टैप करके कूपन कोड इंटर कर देना। अब यहाँ पे फिर मैं बात करता हूँ कि देखो कांस्टेबल वाले में अगर आप आओगे तो यहाँ पे सिर्फ आप आरपीएफ के कांस्टेबल की ही एग्जाम की तैयारी नहीं कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास जितने भी एग्जामिनेशन दिखाई दे रही है, एसएससी, बैंकिंग, टीचिंग या फिर जितने भी एग्जामिनेशन है, इन सभी की आप जो है वो तैयारी कर सकते हो एक बार पास परचेज करके। मतलब कि एक बार अगर आप छः सौ उनचास रुपये है उसमें डिस्काउंट कूपन कोड लगाने के बाद लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ के आसपास आपको मिल जाएगी। तो आप जो है वो पाँच सौ रुपये में दो साल के लिए किसी भी एग्जामिनेशन की मॉक टेस्ट दे सकते हो। तो है ना ये अच्छे फ़ायदे का सौदा। इसलिए जो है वो आपको टेक्स्ट बुक से अपनी तैयारी करनी चाहिए। और यहाँ पे बहुत अच्छे खासे स्टूडेंट्स रहते हैं तो आपको एक कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट भी मिलता है।